यदि आप विश्वास में आगे बढ़ना चाहते हैं तो हमारे channel Hindi Bible message and prayer centre को सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर हम आपको सुबह शाम वचन, प्रार्थना और गवाही के द्वारा उत्साहित करते हैं। यदि आप प्रार्थना नहीं कर पाते और मन में बहुत से सवाल हैं तो आप हमारे प्रेयर सेंटर में कॉल करके प्रार्थना करवा सकते हैं। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज रात की प्रार्थना में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि कई बार जब विश्वासी लोगों के जीवन में कुछ परेशानी आती है, कुछ मुसीबतें आती हैं, तो जो अन्य लोग होते हैं वो कहते हैं तुम्हारा परमेश्वर कहाँ है? जिस परमेश्वर की तुम इतनी बड़ी-बड़ी बातें करते हो वो परमेश्वर कहाँ है? जब कभी कोई व्यक्ति के जीवन में बीमारी आ जाती है तब भी लोग कहते हैं कि इनका परमेश्वर कहाँ है? ये तो ब-, बड़ी-बड़ी बातें करते थे कि हमारा परमेश्वर चंगा करने वाला परमेश्वर है, तो फिर इन्हें क्यों नहीं चंगा करता, इसे प्रभु क्यों नहीं चंगा करता? इस प्रकार की बातें लोग कहते हैं, परिवार वाले भी कहते हैं। जो अपने परिवार से अकेले विश्वासी हैं उनके परिवार वाले भी ये ताने देते हैं, तुम तो बहुत प्रार्थना करते हो लेकिन फिर भी तुम्हारे जीवन में काम नहीं हो रहा, तुमने तो अपना सब कुछ छोड़ दिया, फिर भी तुम स्ट्रगल कर रहे हो, फिर भी तुम्हारे जीवन में कुछ नहीं हो रहा। लेकिन यदि आप ऐसे समय से होकर गुजर रहे हैं तो आपको चिंतित नहीं होना है, आपको निराश नहीं होना है, उन लोगों को भी आपको कोई उत्तर नहीं देना है। आप सही समय का इंतजार करें और प्रभु आपके जीवन में काम करेगा। प्रभु उन लोगों के मुंह को अपने आप बंद करेगा। कई बार ऐसा समय आता है, भजनकार दाऊद के जीवन में भी हम एक बार ऐसे समय को देखते हैं जब लोग उनके लिए ताने देते हैं, उनको ताने देते हैं, उनसे कहते हैं तेरा परमेश्वर कहाँ है, जिसकी तू इतनी आराधना करता है, इतनी बड़ाई करता है, कहाँ है तेरा परमेश्वर? हम लोग पढ़ेंगे भजन संहिता 42 और उसका 3 पद लिखा है, मेरे आंसू दिन और रात में मेरा आहार हुए हैं। वो कहते हैं कि मैं दिन और रात रोता हूं, मानो मैं इन आंसुओं से ही अपना पेट भर रहा हूं, ये मेरे भोजन हुए हैं। और लोग दिन भर मुझसे कहते रहते हैं। अनेक प्रकार के लोग आ आकर मेरे पास आकर कहते हैं तेरा परमेश्वर कहाँ है, तेरा परमेश्वर कहाँ है, जिसकी तू इतनी बड़ी-बड़ी बातें करता था वो परमेश्वर कहाँ है। हम लोग पढ़ते हैं योएल की किताब उसका 2 अध्याय और 17 पद, वहां पर भी परमेश्वर का वचन कहता है कि लोग कहते हैं तेरा परमेश्वर कहाँ है, जिस परमेश्वर पर तू भरोसा करता है कहाँ है तेरा परमेश्वर। अय्यूब के जीवन में भी हम लोग देखते हैं जब अय्यूब पर विपत्ति पड़ी तो उसकी पत्नी ने भी इस बात को कहा, लोगों ने भी इस बात को, जिस परमेश्वर पर तू भरोसा करता है उसने तुझे ये दुख दिया है, कहाँ है तेरा परमेश्वर।
हो सकता है आज आपके जीवन में भी ये बात हो रही हो। हम लोग देखते हैं इजराइलियों के जीवन में भी जब वो मिस्र देश में थे, गुलामी में थे, तब भी लोग कहते रहे होंगे कि तुम्हारा परमेश्वर कहाँ है, जिसने तुम्हें चुना था वो परमेश्वर कहाँ है, तुम तो यहाँ स्ट्रगल कर रहे हो। लेकिन क्या आप जानते हैं, इस समय में जब आप स्ट्रगल कर रहे हैं, परमेश्वर आपके लिए बेस्ट फ्यूचर की प्लानिंग कर रहे हैं। परमेश्वर तैयारी कर रहे हैं, परमेश्वर पर्दे के पीछे काम कर रहे हैं। आपको वो काम दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन परमेश्वर काम कर रहे हैं। और जब परमेश्वर काम करेगा तो इन लोगों के मुंह बंद हो जाएंगे जो लोग आज कह रहे हैं तुम्हारा परमेश्वर कहाँ है, जो लोग आज कह रहे हैं कि तुम कैसे परमेश्वर की सेवा करते हो, कैसे परमेश्वर से प्रार्थना करते हो जो उत्तर नहीं दे रहा, जो लोग आप पर ताने मार रहे हैं, जो लोग आपके बारे में ऐसा बुरा भला कह रहे हैं, बहुत जल्द परमेश्वर स्वयं उनके मुंह को बंद कर देगा। उनके पास फिर कोई जवाब नहीं रहेगा, वो बोल नहीं पाएंगे आपके सम्मुख। बाइबल कहती है कि वो मेरे दुश्मनों के सामने मेरे लिए मेज बिछा। हमारा कोई दुश्मन नहीं है, हम सबसे प्रेम करने वाले लोग हैं, लेकिन जो लोग हमारा मजाक बनाते हैं, जो लोग हमारे विरोध में हैं, परमेश्वर उनके सामने हमें ऊंचा उठाता है। परमेश्वर ऐसे ही आपके जीवन में करेगा, उनके मुंह को परमेश्वर बंद करेगा, आपको उनके सामने परमेश्वर शिरोमणि ठहराएगा। क्यों? क्योंकि वो चुप नहीं है, वो चुप नहीं है, वो काम कर रहा है, वो सही चीजों को व्यवस्थित कर रहा है। इसलिए थोड़ा सा धीरज रखें, जब परमेश्वर अपनी प्लानिंग को ओपन करेगा सबके मुंह बंद हो जाएंगे। मिस्र देश में लोग हैं, शायद मिस्री लोग कहते भी होंगे तुम तो कहते थे कि हम जीवित परमेश्वर की सेवा करते हैं, उसके द्वारा चुने गए लोग हैं, लेकिन तुम तो हमारी गुलामी में हो। लेकिन वो नहीं जानते कि मूसा जंगल में तैयार हो रहा है, वो नहीं जानते कि परमेश्वर मूसा को तैयार कर रहा है इन लोगों को छुड़ाने के लिए। और वो दिन आया जब मूसा आया और उन्हें छुड़ा करके ले। अय्यूब के लिए भी जब लोगों ने कहा होगा, उसका भी जब लोगों ने मजाक बनाया होगा, वो नहीं जानते थे कि जब परमेश्वर इन दिनों को समाप्त करेगा तो ये दो गुना आशीष को पाएगा। उन्हें नहीं पता था ये बात, और परमेश्वर ने ऐसा किया। बस आपको थोड़ा सा धीरज रखना है और परमेश्वर आपके जीवन में भी ऐसे ही करेगा। हम दानियल के जीवन में भी देखते हैं, दानियल को जब शेरों की मांद में डाला जा रहा था तब भी लोग यही कहते होंगे, अरे ये तो इतनी प्रार्थना करने वाला व्यक्ति था और अंत में क्या हुआ, इसका परमेश्वर इसे बचा नहीं पाया, हमने तो इसे शेरों की मांद में डाल दिया, इसे, इसे तो शेरों ने खा लिया होगा, कहां गया इसका परमेश्वर जिसकी सेवा करता था, जिसके, जिसे प्रार्थना कर, किया करता था, जिसकी ये बड़ी-बड़ी बातें करते थे, कहां गया इसका परमेश्वर।
लेकिन वो नहीं जानते थे कल सुबह जब ये गुफा का ढक्कन खुलेगा तो दानियल वहाँ जीवित होगा। वो नहीं जानते थे ये समय इसका परमेश्वर शेरों के मुँह को बंद कर रहा है, उन्हें नहीं पता। लेकिन जब समय आया तो लोगों ने देखा इसका परमेश्वर जिसकी ये सेवा किया करता था, इसका परमेश्वर जिससे प्रार्थना किया करता था, वो शेरों के मुँह को बंद कर रहा था जब हम इसको शेरों की मान में डाल रहे थे। तो समझो इस बात को, चाहे लोग कुछ भी कह रहे हैं उन्हें कहने दो, समय आने पर उन्हें खुदा जवाब देगा, वो अपने आप उन्हें जवाब दे सकता है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको प्रार्थना करना है, आपको बने रहना है, आपको भरोसा रखना है, आपको आगे बढ़ते रहना है, क्योंकि वो समय दूर नहीं जब प्रभु आपके जीवन में काम करेगा, जब प्रभु आपके जीवन में काम करेगा और इन लोगों के मुँह को परमेश्वर बंद कर देगा। दाऊद के साथ में भी ऐसे ही हुआ, परमेश्वर ने लोगों के मुँह को बंद कर दिया, उसे राजा बना दिया, उसे शिरोमणि ठहरा दिया, सबके मुँह बंद हो गए। ऐसे प्रभु आपके जीवन में करेगा। इसलिए निराश ना होए, दुखी ना होए, चिंतित ना होए, परेशान ना होए। जब आपके अपने, जब आपके परिवार वाले लोग, जब आपके साथ में काम करने वाले लोग, जब आपके प्रिय लोग आपको ताने मारे, जब आपसे कहें तेरा परमेश्वर कहाँ है, है तो जरा ठीक करके दिखा, इसे चंगा करके दिखा, बता, तो उस समय आपको निराश नहीं होना है, उस समय आपको दुखी नहीं होना, उस समय आपको ढाढ़स नहीं खोना है, व्याकुल नहीं होना है, बल्कि आपको धीरज रखना है और परमेश्वर आपकी ओर से सवाल का जवाब देगा। परमेश्वर आपकी ओर से उन्हें बताएगा क्या सही है। परमेश्वर सही समय पर उनके मुँह को बंद करके उनके सामने आपके लिए मेज बिछाएगा, आपको शिरोमणि ठहराएगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।
सबको जय मसीह की। मैं बिहार पूर्णिया से बोल रही हूँ। मैं प्रभु को धन्यवाद देती हूँ कि परमेश्वर मुझे जीवित रखे हैं और विशेष रूप से मैं आज गवाही देना चाहती हूँ कि परमेश्वर ने मेरे जीवन में, मेरे परिवार में अद्भुत रीति से कार्य किए हैं। इन बीते दिन मैं बहुत परेशान थी अपने हस्बैंड को लेकर के, क्योंकि उनका प्रमोशन रुक गया था। उनके साथ जितने भी बैच के थे उनका सबका हो चुका था, लेकिन इनका नहीं हुआ था और इनके साथ पाँच लोग बाकी लोग रह गए थे। कुछ ऐसा कारण हुआ था, वहाँ रुकावटें आ गई थी जिसके कारण वो नहीं हो पाया, तो वो बहुत चिंतित में थे। हम लोग ने प्रेयर रिक्वेस्ट में प्रार्थना भेजे। वहाँ एक बहन ने हमारे लिए प्रार्थना किया, मेरे हस्बैंड के लिए, मेरे हस्बैंड के लिए प्रार्थना की और प्रभु ने उसी वक्त हमारी प्रार्थना को सुना और विश्वास किए कि प्रभु ने हमारी प्रार्थना को अपने स्वर्ग राज में ग्रहण किए।
और हम हर एक दिन अपने बच्चों के साथ में प्रेयर भी करते थे। और आज के दिन ही है जो मेरा हस्बैंड का प्रमोशन हो चुका है। सुबह मॉर्निंग में ही वो मेरे पास कॉल किए और बताए कि मेरा प्रमोशन हो चुका है। सच में परमेश्वर अद्भुत कार्य करने वाला परमेश्वर है और प्रार्थना हमारी सुनने वाला परमेश्वर है। जब हम परमेश्वर के पास बोझ के साथ आते हैं, उसकी निकटता में रहते हैं, प्रभु हमारी सुधि लेते हैं। इसलिए मैं परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद देती हूँ कि परमेश्वर ने हमारी प्रार्थना को उत्तर दिए, इसलिए धन्यवाद।
आप सबको जय मसीह की। परमेश्वर का धन्यवाद देते हैं आज की सुंदर शाम के लिए और मैं आशा करती हूँ आप खुश हैं, आनंदित हैं। आइए मेरे साथ मिलकर प्रार्थना कीजिए। आपके लाइफ में जो कुछ भी है, जो भी आपके लाइफ के इश्यूज हैं, प्रॉब्लम है, बीमारियाँ हैं, कर्जे हैं, बहुत सारे ऐसे विषय आपके जीवन में है जिसके लिए आप चिंतित हैं, मेरे साथ मिलकर प्रार्थना करें। प्रभु यीशु मसीह आपके जीवन में कार्य करेंगे। आइए प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं स्वर्ग में विराजमान अति पवित्र महान सामर्थ्य पिता, हम आपका आदर और सम्मान करते हैं, आपकी तारीफ और प्रशंसा करते हैं यीशु। आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आप इसके योग्य हैं यीशु मसीह। आपका धन्यवाद देते हैं परमेश्वर प्रभु, ये सुंदर सी शाम प्रभु, ये सुंदर सा पल प्रभु जी आपने हमें दिया है। अपनी पवित्र प्रजा, अपनी चुनी हुई प्रजा को तूने ये समय दिया है कि वो तुझसे बातचीत करे। मैं धन्यवाद करती हूँ इस समय आप हमारे मध्य उपस्थित हैं। धन्यवाद करते हैं आपके कीमती पवित्र आत्मा के लिए प्रभु जो तूने हमें दिया है। सहायक के रूप में एक टीचर, एक गाइडर प्रभु तूने हमें दिया है। हम आपका धन्यवाद करते हैं पिता, आपकी उपस्थिति के लिए धन्यवाद, आपकी प्रेजेंस के लिए धन्यवाद प्रभु। धन्यवाद करते हैं प्रभु कि इस समय प्रभु तो हम में से प्रत्येक जन के साथ में पिता, यदि आज कोई दुखी है प्रभु, अपने आंसुओं को बहा रहा है प्रभु, उनके आंसुओं को पोंछे प्रभु जी। तेरा वचन कहता है मैं तेरे दुखों को आनंद में बदल दूँगा। मैं धन्यवाद देती हूँ प्रभु, दिन भर के एक एक पल और एक एक क्षण में संभाला प्रभु। आज के दिन में प्रभु आपके बड़े बड़े आश्चर्य कर्मों को हमने देखा प्रभु जी, आपकी भलाइयों को देखा पिता, आपके फेवर को, आपके सपोर्ट को देखा। आज प्रभु बहुत से लोग प्रभु गलत रास्ते में चल रहे थे, परंतु तूने उनके रास्ते को बदल दिया पिता। तूने सही रास्ते पर प्रभु जी उन्हें, अ, प्रभु कर दिया परमेश्वर पिता। और सच में मेरे खुदावंद आज बहुतों का जीवन प्रभु तुझ में बचाया गया और ये सब बचाए हुए लोग हैं, चुने हुए लोग हैं परमेश्वर, जिन्हें प्रभु तू हर दिन प्रभु अपने वचनों के द्वारा बढ़ा रहा है। और मैं धन्यवाद देती हूँ पिता, जितने भी लोग ने प्रभु आपके वचन को सुना है, इस वचन के अनुसार प्रभु जी बहुत से ऐसे सवाल हैं पिता, जब लोग उनसे वो सवाल पूछ रहे हैं कि तुम्हारा परमेश्वर कहाँ है। हाँ परमेश्वर पिता, यदि इनके जीवनों में कार्य नहीं हो रहा, प्रार्थनाओं का उत्तर नहीं आ रहा, अभी तक समस्याएँ, कर्जे और बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम्स हैं पिता जिनसे निकलना मानो कि असंभव लग रहा है, और जब दूसरे लोग प्रभु इन्हें ये देख रहे हैं तो उनके मनों में वो सवाल है पिता। प्रभु जी मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु, इन सवालों को सुनकर बहुत से लोग इस समय नाराज हैं परमेश्वर पिता, हताश है प्रभु कि तू उनके जीवन में क्यों काम नहीं कर रहा। मेरे पिता मैं प्रार्थना करती हूँ आज प्रभु जी भजनकार दाऊद की तरह परमेश्वर पिता प्रभु इन्हें ये विश्वास होने पाए परमेश्वर कि प्रभु ये आपकी भलाई को अपने जीवन में देखेंगे। मेरे प्रभु यीशु के नाम से मैं प्रार्थना करती हूँ, जितने भी लोग इन्हें आजमाने के लिए, इन्हें परीक्षाओं में डालने के लिए, इनके पिता परमेश्वर इनकी हंसी उड़ाने के लिए, इन्हें ठट्टों में उड़ाने के लिए प्रभु इनसे ये सवाल करते हैं, इन्हें नीचा दिखाने के लिए प्रभु, इन्हें लज्जित करने के लिए ये सवाल पूछते हैं। प्रभु आज पिता तेरा वचन कहता है कि तू अपने लोगों के लिए उनके सताने वालों के सामने मेज बिछाता है। पिता इन भाई बहनों के लिए प्रभु इनके सताने वालों के सामने, इन्हें नीचा दिखाने वाले लोगों के सामने, इनसे सवाल पूछने वाले लोगों के सामने प्रभु आप मेज को बिछाएं पिता परमेश्वर, और उन्हीं लोगों के सामने इन्हें ऊंचे पदों पर नियुक्त करें। उन्हीं लोगों के सामने प्रभु जी आप इन्हें हायर एंड हायर पोस्ट पर नियुक्त करें। उन्हीं लोगों के सामने प्रभु इनके परिवारों में आप आशीष दें, इनके बच्चों के जीवन में आशीष दें मेरे पिता प्रभु। जब ये बहुत प्रार्थनाएं कर रहे हैं, तेरा वचन कहता है कि तेरी दृष्टि प्रभु धर्मी जन पर लगी रहती है कि सच में प्रभु, और तेरी नजरें उनके, उनके लिए फिरती हैं परमेश्वर कि किस प्रकार प्रभु जी तू अपनी सामर्थ्य को पिता उनके जीवन में दिखाए। यीशु नासरी के नाम से आज मैं प्रार्थना करती हूँ, हर प्रकार की वो बातें प्रभु जी जो इज-, इन्हें प्रभु जी निराश कर रही हैं और इस बात को सोचने में परमेश्वर पिता इन्हें मजबूर कर रही है कि परमेश्वर तू हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर क्यों नहीं दे रहा। परमेश्वर आज इन्हें विश्वास होने पाए कि प्रभु तू प्रार्थना को सुनकर उत्तर देता है। और प्रभु तू, प्रभु तेरा वचन कहता है कि you are God of time, आप समय के परमेश्वर प्रभु एक सही समय पर इन भाई बहनों के जीवन में, इनके बच्चों के जीवन में, हर एक उस निराश व्यक्ति के जीवन में, हर एक इन भाई बहनों के जीवन में प्रभु आप कार्य करें प्रभु, जिन्होंने उम्मीद और आशा प्रभु मानो कि टूटती हुई नजर आ रही है। और आपने वचन में कहा है कि अंत में फल होगा और तुम्हारी आशा ना टूटेगी। परमेश्वर प्रभु आप लोगों के सामने इन्हें सम्मानित करें, आप लोगों के सामने इन्हें प्रतिष्ठित करें। जिस प्रकार प्रभु इजरायलियों के सामने प्रभु तूने यहोशू को पिता प्रभु उसकी प्रशंसा करना आरंभ किया, उसे एग्जॉल्ट किया, उसी प्रकार इन भाई बहनों को, इनके बच्चों को, पारिवारिक हर एक जन को, और इस समय जितने लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं उन्हें आप एग्जॉल्ट करें, उनकी प्रशंसा करना आरंभ करें पिता, इनके जीवनों में आप कार्य करें। तेरा वचन कहता है जब तुम प्रार्थना में मांगो तो प्रतीति कर लो कि जो तुम मांग रहे हो तुम्हारे लिए हो गया। आज ये प्रतीति करने पाए, आज ये विश्वास करने पाए, आज ये रिसीव करने पाए, आज ये कंसीव करने पाए यीशु नासरी के नाम से। मैं प्रार्थना करती हूँ रिसीव करने के लिए पिता जो बातें, जो थॉट्स इन्हें रोक रही हैं, हर एक रोकने वाला थॉट हम कहते हैं जाओ इनके जीवन से। हर प्रकार की नकारात्मक सोच को कहते हैं जाओ यीशु के नाम से। हर प्रकार के डाउटफुल नेचर को कहते हैं जाओ इनके जीवन से। हर प्रकार का संदेह इनके जीवन से चला जाए यीशु के नाम से। प्रभु यीशु मैं प्रार्थना करती हूँ आज बहुत से लोग अपने बच्चों के लिए, उनके स्वभाव के लिए प्रभु, उनके चाल चलन के लिए परेशान है प्रभु कि वो आज प्रभु तेरी नजदीकी में नहीं है, परंतु तेरा वचन कहता है कि तू धर्मी जन की प्रार्थनाओं की उनकी सुधि लेता है। प्रभु जब ये अपने बच्चों के लिए, अपने नौजवान बच्चों के लिए जो प्रभु तुझ में नहीं है, वो ज्योति में नहीं है, परंतु प्रार्थनाएं प्रभु इनके परिवार के लोग उन बच्चों के लिए कर रहे हैं, माता पिता इनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं। खुदावंद आज वो बच्चे, आज प्रभु वो नौजवान प्रभु यीशु मसीह तो सच्चे जीवित परमेश्वर को देखे उनकी आंखें खुल जाएं परमेश्वर प्रभु, वो एडिक्शन से, बुरी लतों से पिता, गलत संगति से परमेश्वर बाहर निकल कर तू सच्चे परमेश्वर को जानकर तेरी महिमा करे पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु, जब ये भाई बहन प्रभु अपने हस्बैंड के लिए, अपने वाइफ के लिए पिता, अपने परिवार में प्रभु जी अपनी बहन के लिए, अपने भाई के लिए प्रार्थना कर रहे हैं खुदावंद, उनके जीवनों को प्रभु जी वो अंधकार में देख रहे हैं प्रभु, जिस कारण प्रभु इनका मन दुखी है। यीशु के नाम से मैं प्रार्थना करती हूँ उन भाई बहनों के लिए जिनके लिए प्रार्थना कर रहे हैं, यीशु के नाम से उन भाई बहनों के जीवन में आज ही इसी वक्त परमेश्वर पिता तेरा अद्भुत कार्य हो, उनकी आंखें खुल जाएं और वो तुझ परमेश्वर को अपने जीवन का प्रभु बनाए। मेरे खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ आज प्रभु जी, प्रभु जब ये अपने प्रभु जॉब के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, ये अपने मैरिज के लिए प्रार्थना कर रहे हैं पिता, जब पिता ये अपने संतान के लिए प्रार्थना, अपनी चंगाई के लिए, अपनी सफलता के लिए, अपने कर्जे से छुटकारे के लिए, और बहुत लंबा समय हो गया प्रभु की प्रार्थनाओं का उत्तर नहीं नजर आ रहा है, मैं प्रार्थना करती हूँ कर्जे, हर प्रकार की प्रॉब्लम्स प्रभु जिनके मैरिज नहीं हो पाई है, संतान नहीं है, घर नहीं है, रोजगार का कोई साधन नहीं है, ये प्रॉब्लम्स चली जाएं खुदावंद, उपाय आपकी ओर से होने पाए पिता। धन्यवाद करते हैं आज जितने भी भाई बहन प्रभु इस शाम में परमेश्वर पिता प्रभु जी निराश बैठे हैं, वो अपने आप को थका हुआ महसूस कर रहे हैं प्रभु, अब, अब अपने तरफ से कोई भी एफर्ट नहीं लगाना चाहते परमेश्वर, क्योंकि वो उन्हें लगता है कि वो प्रार्थना करके थक चुके हैं। मैं प्रार्थना करती हूँ प्रभु आज उनके अंदर एक नई ताजगी दे प्रभु जी, और वो प्रभु जी फिर से तरोताजा हो जाए और अपने जो वो प्रार्थना विनतियां हर दिन वो मांग रहे हैं खुदावंद, वो अद्भुत रीति से अपने जीवन में पूरा होते हुए देखने पाए। प्रभु आज जितने लोग बीमार हैं प्रभु हम इनकी बीमारियों से कहते हैं, यदि आपको कोई भी समस्या, कोई भी बीमारी है जिससे अभी आप जूझ रहे हैं, यीशु आपने कहा है निश्चय मैंने तुम्हारे रोगों को सह लिया, तुम्हारे दुखों को उठा लिया। यीशु के नाम से हर प्रकार के रोग को हम बच्चों के शरीर से जाने की आज्ञा देते हैं, हर प्रकार की बीमारी को हम नौजवान बेटे बेटियों के शरीर से जाने की आज्ञा देते हैं, हर प्रकार की बीमारी प्रभु हम इन भाई बहनों के शरीर से जाने की आज्ञा देते हैं, हर प्रकार की बीमारी को प्रभु हम बुजुर्गों के शरीर से जाने की आज्ञा देते हैं। प्रभु हम इनकी बीमारियों से कहते हैं, चाहे कोई भी बीमारी आज इनके शरीर में है, हम उससे कहते हैं बीमारी तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है, जाओ यीशु के नाम से इनके शरीर को छोड़कर। हार्ट की problem, cholesterol problem, lungs problem, asthma की प्रॉब्लम, प्रभु जी किडनी, लिवर, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम, हर प्रकार की शारीरिक
दुर्बलताएं इसी वक्त चली जाएं। आज्ञा देते हैं यीशु नासरी के नाम से। I command every sickness get out in the name of Jesus Christ. हर एक बीमारी को, हर एक तकलीफ को, हर प्रकार के बॉडी डिसऑर्डर को, हर प्रकार की शारीरिक प्रभु जी जो समस्याएं हैं, हम आज्ञा देते हैं जाओ यीशु के नाम से। थैंक यू फादर, आपने चंगा किया, चंगाई पिता बहने लगे यीशु के नाम से, ये रिसीव करने पाए in the name of Jesus. आज की रात में अच्छी नींद से सुलाएं, दर्शनों से बातचीत करें, वचनों से बातचीत करें और तेरे अद्भुत कार्य को ये अपने जीवन में देख सके। यीशु आपका धन्यवाद। आज जितने भी लोग ऐसे प्रभु जिन्हें रात भर नींद नहीं आती है, उन्हें दवाइयां लेकर प्रभु सोना पड़ता है। प्रभु जी उन्हें जब वो सोते प्रभु बुरे बुरे ख्याल आने शुरू हो जाते हैं। यीशु के नाम से इन बुरे परिस्थितियों के ऊपर हम अधिकार लेते और कहते जाओ इनके जीवनों को छोड़कर। जो बच्चे रात भर नहीं सोते हैं पिता, बहुत ज्यादा चिल्लाते हैं, घबराते हैं, डरते हैं, यीशु के नाम से उन बच्चों के जीवन में प्रभु तेरी चंगाई को और प्रभु तेरी सुरक्षा को मांगते हैं। प्रभु जी आपने कहा मैंने तुम्हें डर और भय का नहीं परंतु सामर्थ्य और संयम का आत्मा दिया है। थैंक यू जीसस, धन्यवाद पिता। कल का दिन प्रभु ये तेरे साथ में देखे पिता, और जो भी प्रार्थना विनती इन्होंने हमारे साथ मिलकर की है, धन्यवाद आपने सुनकर उत्तर हाँ आमीन में दिया। प्रभु जब ये अपने जॉब के क्षेत्र में, अपने ऑफिस में बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना कर रहे हैं, यीशु के नाम से खुदावंद इनकी प्रार्थना का उत्तर दे। अपने बिजनेस में बड़े नुकसान का सामना कर रहे हैं, किसी ने प्रभु इनके साथ फ्रॉड किया है, किसी ने इन्हें धोखा दिया है, या फिर परिवार के लोग कहीं चले गए हैं परमेश्वर पिता, प्रभु कोई खो गया परमेश्वर, प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ कि इसी वक्त प्रभु जी आप उनकी सुधि लें और जितने लोग इस समय परेशान हैं पिता, उनकी परेशानियों को आप दूर करें। क्योंकि पिता यदि इन्होंने अपने परिजनों को खोया है या फिर, या फिर प्रभु जी वो कहीं चले गए हैं, प्रभु उन्हें सुरक्षित घर आने में सहायता और मदद करें पिता। प्रभु जब जिसका इनके परिवार में कोई भी नहीं है पिता, जब इन, इनका कोई भी नहीं है परमेश्वर जो इनके साथ खड़ा हो सके, परंतु तूने कहा है मैं तुम्हारे साथ में हूँ। धन्यवाद करते पिता, हर एक जन को ब्लेस करते, कर्जे इसी वक्त चले जाएं, हर एक फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स चली जाए, हर प्रकार की निराशा चली जाए यीशु के नाम से। पिता धन्यवाद, आपने हर एक जन की प्रार्थना विनतियों को सुना, उत्तर हाँ आमीन में दिया है। और प्रभु जितनों ने अपने हाथों को आपके राज्य के लिए बढ़ाया है पिता, आप उन्हें सौ गुना मल्टीप्लाई करके रिटर्न करें और वो बढ़ोतरी को अपने जीवन में देख सके। जितने लोग सेवकाई कर रहे हैं, मिनिस्ट्री में इन्वॉल्व हो रहे हैं, हमारे साथ मिलकर सेवकाई कर रहे हैं, खुदावंद आप उन्हें ब्लेस करें पिता। यीशु धन्यवाद करते हैं, यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।